बैक बेंचर एक ऐसा शो जिसे देखते ही हंसी के ठहाके फूट पड़ते हैं। फराह खान उसको लीड कर रही हैं, उसकी एंकर हैं और जब बात आती है भारती सिंह की तो ठहाके फूटना अपने आप बनता है, क्योंकि वो ऐसी बातें बोल जाती हैं या खुद ऐसी बच्ची बन जाती हैं जिसको देखते ही मन करता है कि भारती सिंह तो देखता जाए, देखते जाएं, देखते जाएं और हंसते जाएं। पर क्या कभी ऐसा नहीं हो सकता कि कॉमेडियन भी कुछ इस तरह की बात बोल जाएं जिससे लोगों की आस्था को ठेस पहुंचे? और मैं आपको ये चीज़ भी बताती चलूँ कि जब भी ये कोई भी बात करते हैं उससे पहले इनकी रिहर्सल होती है। ऐसा कोई भी बात सामने नहीं आती है जो बिना रिहर्सल के हो या बिना टेक के हो। ये कभी भी लाइव शो नहीं रहते हैं। कुछ ऐसा ही सामने आया है जिसकी वजह से आज एक कम्युनिटी सामने आ रही है, प्रोटेस्ट कर रही है और इनको बैन करने की डिमांड कर रही है। जी हाँ, हम आपको ये भी बता दें कि इन्होंने माफ़ीनामा तो दिया है, पर शायद माफ़ीनामा भी आज कम पड़ता नजर आ रहा है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिरकार भारती सिंह, फराह खान और रवीना टंडन ने ऐसा क्या कर दिया जिसकी वजह से उनको बैन किया जा रहा है। चलिए पहले आपको मिलवाते हैं। ये वो लोग हैं जो आज बैन करने की डिमांड कर रहे हैं। सेंट मदर टेरेसा ग्रुप से बिलोंग करते हैं, प्रेसिडेंट हैं, स्पोक्स पर्सन हैं, इनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार। जी आज
आखिरकार ऐसा क्या हो गया? सबसे पहले हमें ये बता दीजिए कि आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि कम, मतलब कॉमेडियन नाम जाना माना है, पहली महिला कह सकते हैं, महिला कॉमेडियन जो हंसाने में मतलब ठहाके बजाने में तो पीछे नहीं हटती, उन्होंने ऐसा क्या कर दिया कि आस्था को ठेस पहुंची है?
देखिए, ये जो भारती सिंह है और फराह खान, रवीना टंडन, एक फ्लिपकार्ट के ऊपर एक शो आता है बैक बेंचर करके, उस पे इन्होंने हमारा जो हॉली वर्ड है, हेवनली वर्ड है, हालेलुया, उसका गंदा मतलब निकाला है।
जी।
भारती सिंह कहते हैं कि ये एक बहुत गंदी गाली है, ये नए ब्याह जोड़ों के लिए है, ये पति पत्नी, जो पति है वो अपनी पत्नी के लिए सिर्फ इस्तेमाल कर सकता है।
जी। जी।
तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ऐसा गंदी कॉमेडी और ऐसे इंटरटेनमेंट करने वाले लोग हमें नहीं चाहिए।
जी।
और हम, हम फिल्म इंडस्ट्री से, ब्रॉडकास्ट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री से ये अपील करते हैं कि इनको बैन किया जाए, क्योंकि लोग इनको अपना कहीं ना कहीं रोल मॉडल मान के चलते हैं। और ये जब ये चीज़ें जब टेलीकास्ट हो जाती हैं और एक कम्युनिटी को टारगेट बनाया जाता है, अगर ये किसी और से हुआ होता तो हम जैसे हर बार माफ़ करते हैं, हम इस बार भी माफ़ करते, लेकिन ये फिल्म इंडस्ट्री से है, ताल्लुक़ रखता है और लोग इनको, इनके लिए आस लगा कर बैठे रहते हैं कि नहीं जी कब इनको हम देखें और कब ये नया एक जुमला लेके आएँ या नया कुछ लेके आएँ। तो उसकी वजह से हमारी जो कौम है वो बहुत हताहत है, रोष में है, जगह जगह प्रदर्शन हो रहे हैं और इनको बैन करने की डिमांड है। मैं इस तमाम चैनल से, और तमाम तमाम ऐप से इनको कहता हूँ कि इनको बैन किया जाए। जब इनको माली हालत पर फ़र्क पड़ेगा तब इनको पता चलेगा कि ये हालेलुया का मतलब क्या है। और जैसे आप देखते हैं कि फ़िल्म इंडस्ट्री में शुरू से ही ये चलता आ रहा है, क्रिश्चियन कम्युनिटी को टारगेट करके चलते हैं। अगर कोई विलन है उसका नाम आप माइकल रख देते हो, जॉर्ज रख देते हो, थॉमस रख देते हो। तो अगर कोई, अगर वेश्या है, प्रोस्टिट्यूट है, अगर कोई कोई बाट गर्ल है, उसका नाम आप जूली रख देते हो, मारिया रख देते हो। ये चीज़ें जब हम अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, खासकर सेंट मदर टेरेसा ग्रुप इस बर्दाश्त नहीं करेगा, इनके ऊपर लीगल कार्रवाई करेगा।
मैं आपके पास दोबारा आती हूँ, यहाँ पे प्रेसिडेंट मैम है, मैम प्लीज़ यहाँ पे आ जाइए पहले, अब मैं आपसे ये दरख्वास्त करूँगी। दूसरी सबसे बड़ी बात मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरह से सर ने बोला बिल्कुल जायज़ है, हम कपिल शर्मा को देखना चाहते हैं, हम भारती सिंह को देखना चाहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसी स्केड्यूल बन चुका है हमारा, हम तंग आ जाते हैं और एक स्माइल के लिए हम तरसते हैं। और जब ऐसे लोग स्माइल के साथ साथ लोगों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दें, और सबसे बड़ी बात क्योंकि हमारा देश ही ऐसा है जहाँ पे अलग अलग मज़हब के लोग रहते हैं, उस तरह की बातें सामने आए, फिर आप कैसे इसको कैसे देखती हैं?
हाँ जी, हाँ, ये मतलब रोल मॉडल जो है, हम ऐसा नहीं, पहले हम मतलब भारती सिंह का प्रोग्राम हम स्पेशली सारा काम छोड़कर भारती सिंह को देखते थे, उनका जो कॉमेडी शो आता था तो हम मतलब उनका शो देखना पसंद करते थे। मगर जब से ये बात सामने आई है, जो इन्होंने हालेलुया का मजाक बनाया है, तब से हम मतलब भारती सिंह, पहले तो मैं भारती सिंह को ये बोलना चाहती हूँ कि आप, हमारी बाइबल में ये लिखा है कि ठट्ठेबाजों की मंडली में हम ना बैठे। जो ये हालेलुया को जो बता रही है, मैं सबसे पहले उसको ये बताना चाहती हूँ कि सब आप हालेलुया का मजाक बना रहे हो, सबसे पहले तो आप सबसे बड़ा मजाक तो आप हो। आप एज अ जोकर का काम टीवी में कर रहे हो, जो आपको देखकर सभी लोग हंसते हैं। जो हालेलुया को ये बार बार वहाँ पर शो में बता रही थी, हालेलुया गंदी गाली है, तो बाकी जो फराह खान और रवीना टंडन है वो वहाँ पर शो में खड़े होकर हंस रही थी। मैं आपकी बात से सहमत हूँ जो आपने बताया कि प्रैक्टिस जो इनकी होती है। मैं यही पूछना चाहती हूँ कि क्या प्रैक्टिस के दौरान क्या भारती सिंह को किसी ने ये चीज़ नहीं बताई कि हालेलुया का मतलब क्या है? क्यों उसने ये प्रैक्टिस के दौरान, ये ऑन the spot तो शो पर ये प्रोग्राम होता नहीं है, लाइव नहीं था ये तो, मतलब प्रैक्टिस जब हो रही थी तो वहाँ पर इसको कोई बताने वाला नहीं था कि हालेलुया एक पवित्र वर्ड है जो हम वर्शिप के टाइम वो वर्ड यूज़ करते हैं। हम ऐसा रोल मॉडल नहीं चाहते। ये भारती सिंह हमारे बच्चों को क्या सिखा रही है? हमारे जो छोटे छोटे बच्चे हैं, हम अपने चर्चिज में जाते हैं, हम ऐसी चीज़ें नहीं सीखते। ना ही हमने आज तक, स्पेशली क्रिश्चियन कम्युनिटी ने आज तक कभी भी किसी के रिलीजन्स को लेकर कभी भी हमने कोई बात नहीं की।
क्रिसमस आपने थोड़े दिन पहले ही मनाया है, अब आपने ये वर्ड नहीं सुना है ऐसा मैं भी नहीं मान सकती, क्योंकि क्रिसमस पहले थोड़े ही दिन मनाया है और आप सब गए थे, क्योंकि हमने ये चीज़ आपको दिखाई भी थी कि हर एक मज़हब के जब लोग वहाँ पे, हर एक मज़हब के लोग जा रहे हैं, ये वर्ड बार बार सुन रहे हैं और ये वर्ड क्या खुद भारती सिंह ने कभी ज़िंदगी में सुना ही नहीं हो सकता, कभी ऐसा आपको लगता है?
देखिए जैसा कि ये कॉमेडियन है भारती सिंह, इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एक नेशनल टीवी पे, तो यूथ ऑब्वियसली इनको फॉलो करती है। तो जैसा कि इन्होंने हालेलुया वर्ड के बारे में बताया है, शो के दौरान जैसा कि आपने बताया काफ़ी सारी रिहर्सल्स होती हैं, हर डायलॉग पे टेक्स लिए जाते हैं। क्या इनके डायरेक्टर्स, क्रिएटिव टीम और जो भी इनके अदर कलीग्स थे, इन्होंने उनमें से ज़ाहिर है क्रिश्चियन कम्युनिटी से काफ़ी लोग होते हैं जो बैक कैमरा काम करते हैं, क्रू में क्रू में भी काफ़ी लोग होंगे।
वहाँ पे क्रू होती है उनकी।
क्या किसी ने भी उनको हालेलुया वर्ड का मीनिंग नहीं बताया? हालेलुया वर्ड का मीनिंग अगर आप बाइबल में भी देखेंगे, किसी भी लैंग्वेज में अगर आप बाइबल पढ़ेंगे, ग्रीक में पढ़िए, हिब्रू में पढ़िए, तमिल में पढ़िए, उर्दू में पढ़िए, हिंदी में पढ़िए, इंग्लिश में पढ़िए, हालेलुया का मीनिंग हालेलुया ही है। ये एक वर्ड है, ये हम वर्शिप के टाइम पे यूज़ करते हैं। और
मैं फिर भी एक बारी बोलूँगी कि आप जनता के लिए फिर भी हो सकता है कि कोई नहीं जानता हो, आप फिर भी उसका मतलब जो है वो बताइए।
इसका मतलब प्रेज द गॉड है। अदर कम्युनिटीज़ को मैं इसका मतलब बड़े सिंपल लफ्ज़ों में बताना चाहूँगा, जैसा कि अदर कम्युनिटीज़ अपने किसी भी आ, मतलब वर्शिप के लिए जैसे जय माता दी बोलते हैं, जय राम जी बोलते हैं, जय किशन भगवान जी बोलते हैं, वैसे ये praise the God, praise the God मतलब praise the Lord, praise to Christ. तो उनको हम प्रेज करने के लिए ये वर्ड यूज़ करते हैं। ये बहुत हॉली वर्ड है जो कि डायरेक्ट उस ज़माने में जब बाइबल लिखी जा रही थी, ये आसमान से उतरा हुआ अल्फाज है जिसको हम वर्शिप के लिए यूज़ करते हैं। तो ऐसे कॉमेडियंस जो नेशनल टीवी पे इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं और ये टी ये जो चैनल्स हैं और ये आजकल ऐप पे ये शो आ रहा है इनका फ्लिपकार्ट, तो वर्ल्ड वाइड इनको देखा जाता है। इंडियंस जहाँ जहाँ पे भी हैं इनको, इनके फैंस हैं। तो क्या ये अपने फैंस को क्या मैसेज देना चाहते हैं? जो लोग क्रिश्चियन कम्युनिटी से संबंध नहीं रखते वो हालेलुया का वर्ड वही समझेंगे जो ये बता रहे हैं।
जी।
तो ये काफ़ी निंदाजनक बात है। सिर्फ एक माफ़ी से काम नहीं चलेगा।
हम्म, यही मेरा सवाल था अगला।
अगर माफ़ी मांगने का तरीका इनका कुछ और भी हो सकता था, जैसे अपने शोज़ में ये बहुत सारे गेस्ट को बुलाते हैं, किसी हमारे स्कॉलर को बुलाते जो लोगों को एक्सप्लेन कर पाते इस वर्ड के बारे में, और ये उस टाइम शो के दौरान ही माफ़ी मांगते सबसे, क्रिश्चियन कम्युनिटी से माफ़ी मांगते, किसी स्कॉलर को बुलाते, किसी भी चर्च के प्रीस्ट को बुलाते। मुंबई जो शहर है जहाँ ये रहते हैं, वो शहर मुंबई शहर पारसियों और क्रिश्चियंस का शहर था पहले किसी टाइम पे।
बिल्कुल, गोवा तो बिल्कुल पास में है और वहाँ पे तो है ही बहुत ज़्यादा।
यस, वहाँ पे जहाँ ये बांद्रा वगैरह जहाँ पे इंडस्ट्री के नामी लोग रहते हैं, वहाँ चर्चेस का बंच बना हुआ है, मतलब पूरा बांद्रा चर्चेस से घिरा हुआ है, तो क्या इनको हालेलुया का मीनिंग नहीं पता है?
जी। जी। बिल्कुल।
हम बहुत आहत हैं इस बयान से जो इन्होंने शो में दर्शाया है हालेलुया के बारे में। तो हमारी कम्युनिटी से बहुत हर्ट है और सेंट मदर टेरेसा ग्रुप इस पे लीगल एक्शन लेने जा रहा है। जल्द ही आप इन सबको कोर्ट प्रोसीडिंग्स में देखेंगे।
कोर्ट प्रोसीडिंग में देखना मतलब कि बहुत बड़ा एक चैलेंज हो सकता है। किस तरह से उस चैलेंज को बरकरार रखेंगे?
जी, चैलेंज तो सबसे पहले तो डर उसको होता है कि जिसने चोरी की हो, ठीक है, तो माफ़ी वो मांगता है जो गिल्टी हो। और मैं समझता हूँ कि इनके जो आंसू हैं वो मगरमच्छ के आंसू हैं, क्रोकोडाइल टीयर्स है, दिखाने के और हैं, हाथी के दांत हैं ये। गिल्टी होता है बंदा, दिल से होता है। तो ऐसे एक जगह पर बैठ के या एक मोबाइल लिया और अपनी वीडियो डाल दिया, तो हम हम मतलब आपने देखा ना कि सांच को आंच नहीं है, तो इसलिए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, इसमें कोई नहीं है। हमारी पूरी कम्युनिटी पूरा पूरा वर्ल्ड वाइड में ये इनको ये इनके खिलाफ है। तो हम इनको जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी और हमें जुडिशरी पे हमें पूरा भरोसा है है कि वो हमारे पक्ष में रहेगी और इनको सबक सिखाना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आइंदा कोई ऐसी हिमाकत दोबारा ना करे।
बिल्कुल, आइंदा कोई भी ऐसी हिमाकत दोबारा ना करे। मैं आपको दोबारा से इनका जिन्होंने स्लोगन्स लिख रखे हैं वो आपको दिखा दूं कि किस तरह से ये बैक जो बैक बेंचर शो है उसको भी बैन करने की बात तो कर ही रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ भारती सिंह, फराह खान और रवीना टंडन क्योंकि तीनों उस समय मौजूद थी। अब यहाँ पे एक सवाल जो लगातार मेरे दिमाग में इनसे बात करते हुए भी उठ रहा था और स्टार्टिंग से उठ रहा है, वो बात ये है कि शो को ऑन एयर जाने से पहले एडिटर्स चेक करते हैं कि क्या वो शो जाने लायक है या नहीं। अगर आपको लगा ही था कि कुछ ऐसा गलत बोल दिया गया है जो किसी कम्युनिटी को टारगेट कर सकता था, जो किसी कम्युनिटी को, किसी की उनकी आस्था को प्रॉब्लम में डाला सकता था, तो क्या वो उस सेक्शन को काटा नहीं जा सकता था? क्या चंद लोगों को हंसाने के लिए किसी पूरी एक कम्युनिटी को इतना ज़्यादा दुख देना, क्या वो सही था? ये एक ऐसा सवाल है जो अब लगातार बना है, खड़ा है। पर क्या माफ़ीनामा उससे ज़्यादा बड़ा हो जाएगा? ये एक सवाल है। आप लोगों को क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए देखते रहिए Jammu Parivartan.